हेलो स्टूडेंट्स, आज हम bsc 3rd year का taxonomy का टॉपिक पढ़ रहे हैं और फैमिली का नाम क्या है, liliaceae. इसे lily family के नाम से भी जानते हैं। तो liliaceae या lily family के बारे में आज हम पढ़ रहे हैं। ज़्यादातर इसके जो प्लांट है वो टेम्परेट रीजन के अंदर पाए जाते हैं या सब ट्रॉपिकल रीजन के अंदर मिलेंगे। टेम्परेट और सब ट्रॉपिकल रीजन के अंदर इसके प्लांट जो हैं वो सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। पूरे वर्ल्ड के अंदर अभी तक इसकी ढाई सौ जनेरा खोजे गए हैं और सैंतीस सौ स्पीसीज इसकी पूरे वर्ल्ड के अंदर डिस्कवर की गई है, देखी गई है। इंडिया में अगर हम देखेंगे तो पैंतीस जनेरा इसके इंडिया में पाए जाते हैं और एक सौ पचानवे स्पीसीज अभी तक इसकी इंडिया में रिपोर्ट की गई है। liliaceae family में प्लांट कौन-कौन से आते हैं तो उसके एग्जाम्पल है जैसे आपका lilium, aloe vera, yucca, asparagus, smilax, ये सभी प्लांट किस में आते हैं, आपके liliaceae family के अंदर आते हैं। इसी तरह जैसे ओनियन का प्लांट होता है जिसे हम प्याज बोलते हैं, तो ओनियन का प्लांट भी किसके अंदर आता है, liliaceae family के अंदर ही आता है। liliaceae family के जो प्लांट होते हैं वो मोनोकोट होते हैं, एक बीजपत्री होते हैं, ठीक है, मोनोकोट होते हैं, एक बीजपत्री प्लांट जो है वो liliaceae family के अंदर आते हैं। अगर हम इसमें कैरेक्टर्स देखेंगे, liliaceae family में जो कैरेक्टर्स पाए जाते हैं वो अगर देखेंगे तो इस तरह से होते हैं। जैसे स्टेम के बारे में अगर हम देखेंगे तो स्टेम इसका रिड्यूस्ड होता है, ठीक है ना, रिड्यूस को हम बोलते हैं हासित, ठीक है, रिड्यूस्ड होता है, क्लाइंबर होता है। क्लाइंबर होने का मतलब क्या होता है कि प्लांट जो है वो दूसरे पौधे का सहारा लेकर ऊपर चढ़ता है, ठीक है, प्लांट दूसरे पौधे का सहारा लेगा और इस तरह से ग्रोथ करता है। अगर इसमें इनफ्लोरोसेंस देखेंगे, पुष्पक्रम अगर हम देखेंगे तो हमें साइमोस टाइप का पुष्पक्रम मिलेगा, रेसिमोस टाइप का पुष्पक्रम मिलेगा, अम्बेल टाइप का पुष्पक्रम मिलेगा। अम्बेल जैसे छतरी होती है, छतरी के टाइप का पुष्पक्रम इसमें देखने को मिलता है। या हमें सोलिटरी एक्सिलरी इनफ्लोरेसेंस देखने को मिलता है, ठीक है, सोलिटरी एक्सिलरी इनफ्लोरेसेंस देखने को हमें मिलता है किसमें, liliaceae family के अंदर। कैलेक्स और अगर कोरोला की, कोरोला को अगर हम देखेंगे, अगर कैलेक्स और कोरोला को देखेंगे तो ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है, ठीक है, दोनों को हम अलग-अलग आइडेंटिफाई नहीं कर सकते हैं। कैलेक्स और कोरोला जो होते हैं वो सेम होते हैं, दिखने में एक जैसे होते हैं, तो हम उन्हें अलग-अलग आइडेंटिफाई नहीं कर सकते, पहचान नहीं सकते हैं कि ये कैलेक्स है, ये कोरोला है। तो इस प्रकार की जो कंडीशन होती है उसे हम पेरियंथ बोलते हैं, ठीक है, पेरियंथ भी बोल सकते हैं उसको, टेपल भी बोलते हैं, ठीक है। कैलेक्स और कोरोला जब सेम टाइप के होते हैं और हम आइडेंटिफाई नहीं कर पाते कि कौन सा भाग कैलेक्स का है, कौन सा पार्ट कोरोला का है, तो उस कंडीशन को हम पेरियंथ या टेपल बोलते हैं, ठीक है। तो liliaceae family के अंदर कैसा मिलेगा आपको, पेरियंथ या टेपल देखने को मिलता है। छः टेपल प्रेजेंट होते हैं, कहने का मतलब छः कैलेक्स कोरोला इसके अंदर पाए जाते हैं, ठीक है, छः टेपल प्रेजेंट होते हैं। तो आपका जो पेरियंथ होता है वो कितना होगा, छः होता है।
ठीक है, बाईसीरेट होता है। बाईसीरेट होने का मतलब जैसे छः छः टेपल होते हैं तो तीन तीन की रो बनी हुई रहती है। ठीक है, तीन तीन की पंक्ति बनी हुई रहती है, इसे हम क्या बोलते हैं, बाईसीरिएट बोलते हैं। तो तीन तीन की दो रो बनी हुई रहती है तो इसे हम क्या बोलेंगे, बाईसीरिएट बोलते हैं। स्टेमन्स अगर हम देखेंगे तो स्टेमन्स भी आपका कैसा होता है, बाईसीरिएट होता है। ठीक है, स्टेमन्स भी कैसा मिलेगा आपको, बाईसीरिएट मिलता है। एपीफाइलस होता है। एपीफाइलस होने का मतलब जो स्टेम होता है और जो स्टेमन्स होता है, जो स्टेमन होता है वो पेरियंथ के साथ में अटैच होता है। ठीक है, आपका जो स्टेमन जिसे हम एंड्रोसियम भी बोलते हैं, आगे जब हम पढ़ेंगे तो उसमें देखेंगे, यहाँ पे हम कैरेक्टर्स देख रहे हैं। तो आपका जो स्टेमन्स होता है वो भी कैसा होता है, एपीफाइलस होता है। एपीफाइलस होने का मतलब स्टेमन जो है वो पेरियंथ से जुड़ा हुआ रहता है, कैलेक्स कोरोला से अटैच रहता है। ठीक है, इस प्रकार की कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, एपीफाइलस बोलते हैं। अगर गाइनोसियम देखेंगे तो गाइनोसियम ट्राई कार्पिलरी होता है। ठीक है, इस प्रकार से तीन चैम्बर गाइनोसियम के अंदर बने हुए पाए जाते हैं, तो इसे हम क्या बोलते हैं, ट्राई कार्पिलरी बोलते हैं। और प्रत्येक चैम्बर के अंदर दो दो ओव्यूल लगे हुए रहते हैं। ठीक है, प्रत्येक चैम्बर के अंदर क्या रहेगा, दो दो ओव्यूल पाए जाते हैं। तो इस प्रकार की कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, ट्राई कार्पिलरी बोलते हैं। बाइलोक्यूलर होता है। ठीक है, बाइलोक्यूलर होने का मतलब दो चैम्बर होते हैं, दो लोक्यूल पाए जाते हैं। ठीक है, बाइलोक्यूलर होने का मतलब दो लोक्यूल प्रेजेंट होते हैं, तो उसे हम क्या बोलेंगे, बाइलोक्यूलर बोलते हैं। एक्साइल प्लेसेंटेशन पाया जाता है, मतलब ओवरी के बीच से ओव्यूल जो होता है वो अटैच रहता है। ठीक है, इस प्रकार की कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, एक्साइल प्लेसेंटेशन बोलते हैं। ओवरी के बीच से जो ओव्यूल होता है वो अटैच रहता है। इसका जो फ्रूट होता है वो कैप्सूल या बेरी टाइप का होता है। फ्रूट अगर हम इसका देखेंगे तो कैसा दिखेगा, कैप्सूल टाइप का या बेरी टाइप का इसका फ्रूट होता है। अब हम प्लांट के बारे में देखते हैं। तो आज हम liliaceae family के अंदर जो प्लांट देख रहे हैं वो प्लांट का नाम क्या है, एलियम सिपा। इसे हम क्या बोलते हैं, ओनियन या प्याज भी बोलते हैं। तो जब भी हम plant description लिखते हैं तो सबसे पहले हम प्लांट की हैबिट लिखते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम प्लांट की हैबिट लिखेंगे। तो हैबिट में सबसे पहले क्या हो जाता है, प्लांट रिड्यूस होता है। ठीक है, प्लांट कैसा रहेगा आपका, रिड्यूस होता है, और स्टेम जो रहता है वो अंडरग्राउंड होता है। ठीक है, अंडरग्राउंड यानी कि थोड़ा ज़मीन में धंसा हुआ इसका स्टेम पाया जाता है, तना जो होता है वो धंसा हुआ रहता है, तो अंडरग्राउंड स्टेम बोलते हैं इसको। <clears throat> Plant कैसा रहता है आपका, एनुअल हर्ब होता है। हर्ब का मतलब, एनुअल का मतलब तो होता है वार्षिक, ठीक है, और हर्ब का मतलब क्या होता है, सॉफ्ट होता है, ग्रीन होता है, एकदम नरम होता है। ठीक है, तो प्लांट एकदम सॉफ्ट नरम टाइप का होता है, इसे हम क्या बोलते हैं, हर्ब बोलते हैं।
अगर रूट हम देखेंगे, जड़ देखेंगे तो एडवेंशियस रूट पाई जाती है इसमें, अपस्थानिक जड़ें पाई जाती है या फाइब्रस रूट पाई जाती है। जड़ें जो रहती है ना वो इस प्रकार की फाइबर्स लाइक जड़ें होती हैं, तो इन्हें एडवेंशियस एडवेंशियस रूट भी बोलते हैं और फाइबरस टाइप की रूट भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका रूट। रूट के बाद में आता है लीफ। तो लीफ यहाँ पे आप देख रहे हो कि लंबी लंबी लीफ इसके अंदर पाई जाती है, ठीक है। तो लीफ कैसी होती है, लॉन्ग होती है, लंबी होती है, सिलेंड्रिकल होती है। सिलेंड्रिकल होने का मतलब बेलनाकार लीफ होती है। होलो होती है, होलो होने का मतलब जो लीफ रहती है ना उसका बीच में से खोखली होती है, ठीक है। लीफ जो रहेगी वो आपकी बीच में से खोखली होती है, तो इसे हम क्या बोलते हैं, होलो बोलते हैं। पॉइंटेड एपेक्स होता है लीफ का। अगर आप सबसे ऊपर का पार्ट देखेंगे तो इस प्रकार से दिखेगा, पॉइंटेड रहता है नीडल शेप में, ठीक है ना। इस प्रकार से पॉइंटेड तीखा होता है थोड़ा आगे से, तो उसे हम क्या बोलते हैं, पॉइंटेड एपेक्स बोलते हैं। एक्स स्टिपुलेट होती है, तो लीफ जो रहती है ना, लीफ के पास में जैसे नॉर्मल आप पौधा देखोगे तो यहाँ पे जैसे लीफ लगी हुई रहती है, तो लीफ के पास में एक और लीफ पाई जाती है जिसे हम स्टिप्यूल बोलते हैं। तो यहाँ पे ओनियन के प्लांट में स्टिप्यूल नहीं पाई जाती है, स्टिप्यूल एब्सेंट होती है। तो हम क्या बोलेंगे लीफ के बारे में, तो लीफ क्या होती जाती है, एक्स स्टिपुलेट होती है, ठीक है। सेसाइल होती है। सेसाइल होने का मतलब क्या होता है कि लीफ जो रहती है ना वो स्टेम से डायरेक्ट अटैच रहती है, जुड़ी हुई रहती है। तो यहाँ पे इसमें ये स्टेम का पार्ट है और लीफ जो है वो डायरेक्ट कहाँ से जुड़ी हुई है, स्टेम से अटैच है, स्टेम से जुड़ी हुई है। इस प्रकार के लीफ को हम क्या बोलते हैं, सेसाइल बोलते हैं, ठीक है ना। या लीफ का डंठल नहीं होता, ठीक है ना, लीफ का डंठल नहीं होता है, तो सेसाइल को हम क्या बोलेंगे, बिना डंठल की लीफ भी बोलते हैं। डायरेक्ट स्टेम से जुड़ी हुई रहती है, तो लीफ का जो डंठल वाला पार्ट होता है, जैसे नॉर्मल लीफ इस टाइप की होती है, ये क्या कहलाता है, लीफ का डंठल कहलाता है, ठीक है। पेटियोल जिसे हम बोलते हैं, तो पेटियोल नहीं पाया जाता, तो लीफ को हम क्या बोलेंगे, सेसाइल बोलते हैं। डायरेक्ट स्टेम से जुड़ी हुई रहती है। मल्टीकोस्टेट पैरेलल वेनेशन पाया जाता है। मल्टीकोस्टेट पैरेलल वेनेशन प्रेजेंट होता है। इसका मतलब क्या होता है कि जैसे मान लो ये आपकी लीफ है, ठीक है, तो लीफ में इस तरह से मिड रिब्स निकली रहती हैं, शिराएँ पाई जाती है, ठीक है, बहुत सारी इस तरह से जालिका निकली हुई रहती है, मिड रिब पाई जाती है, शिराएँ पाई जाती है और एक दूसरे के समानांतर होती है, पैरेलल फॉर्म में होती है। इसे हम क्या बोलते हैं, इस प्रकार की जब कंडीशन होती है तो उसे हम क्या बोलते हैं, मल्टीकोस्टेट पैरेलल वेनेशन बोलते हैं। इस तरह से बहुत सारी मिड रिब पाई जाती है और एक दूसरे के पैरेलल होती है, और लीफ जो रहती है ना आपकी इस तरह से होती है। तो इस प्रकार की जो कंडीशन होती है उसे हम क्या बोलते हैं, मल्टीकोस्टेट पैरेलल वेनेशन बोलते हैं। तो ये तो हो गया आपका लीफ तक।
इसके बाद में आपका इन्फ्लोरेसेंस आता है, ठीक है ना। पुष्पक्रम कैसा होता है, तो ओनियन के अंदर ओनियन का जो बॉटनिकल नेम होता है वो एलियम सीपा होता है। और इसके अंदर अगर हम इन्फ्लोरेसेंस देखेंगे तो हमें कैसा दिखेगा, ग्रुप ऑफ फ्लावर्स, बहुत सारे फ्लावर एक ग्रुप के अंदर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, एपिकल पार्ट में। जैसे मान लो ये, ये ओनियन का प्लांट है, तो इसका एपिकल पार्ट अगर देखोगे तो बहुत सारे इस तरह से आपको स्ट्रक्चर देखने को मिलती है। तो बहुत सारे फ्लावर प्रेजेंट होते हैं एपिकल पार्ट में, एक ग्रुप के रूप में, समूह के रूप में पाए जाते हैं। और फ्लावर जो होते हैं वो कवर्ड होते हैं ब्रैक्ट और या स्पेथी से। इसमें जो ब्रैक्ट यहाँ पे ये इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा, तो यहाँ से इस तरह से इसमें ब्रैक्ट प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। इन्हें हम क्या बोलते हैं, या तो हम इसको ब्रैक्ट बोल सकते हैं या इसको स्पेथी बोलते हैं, ठीक है। <clears throat> तो फ्लोर जो रहता है वो पूरा कवर रहता है, ब्रैक्ट या स्पेथी से कवर होता है। इस प्रकार का जो पुष्पक्रम होता है वो क्या कहलाता है आपका, स्कोपीजीरस टाइप का इन्फ्लोरेसेंस कहलाता है, ठीक है। इस प्रकार का जो इन्फ्लोरेसेंस होता है उसे हम क्या बोलते हैं, स्कोपीजीरस टाइप का इन्फ्लोरेसेंस बोलते हैं, ठीक है। और ये आपकी इस तरह से इसमें पेरियंथ पाया जाता है तीन तीन के फॉर्म में। ये पेरियंथ है और ये पेरियंथ कैसे मिलता है, छः होती हैं ये, तो तीन तीन के थ्री प्लस थ्री में ये अरेंज रहते हैं, दो रो होती है इनकी तीन तीन की, तो ये इस तरह से पेरियंथ जो होता है वो अरेंज होता है। तो इन्फ्लोरेसेंस हो गया। उसके बाद में आता है आपका फ्लोर। तो फ्लोर का अगर आप स्ट्रक्चर देखोगे तो इस प्रकार से फ्लोर देखने को आपको मिलेगा, ठीक है। इस प्रकार से फ्लोर होता है। तो फ्लोर इसका ब्रैक्टिएट होता है, जहाँ पे फ्लोर लगा हुआ रहता है उस डंठल के पास में एक लीफ पाई जाती है जिसे हम क्या बोलते हैं, ब्रैक्ट। जैसे यहाँ पे इसमें दिखाया हुआ है कि फ्लोर जो रहता है वो ब्रैक्ट या स्पेथी से कवर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे फ्लोर में ब्रैक्ट पाई जाती है तो उसे हम क्या बोलेंगे, ब्रैक्टिएट बोलेंगे। पेडिसिलेट होता है। पेडिसिलेट होने का मतलब जो फ्लोर का डंठल होता है उसे हम बोलते हैं पेडिसिल। तो इस जो ऑनियंस का जो फ्लोर होता है उसमें पेडिसिल यानी कि डंठल प्रेजेंट होता है, तो फ्लोर को हम क्या बोलेंगे, पेडिसिलेट बोलेंगे। कंप्लीट फ्लोर होता है। कंप्लीट होने का मतलब कैलेक्स, कोरोला, ठीक है ना। कंप्लीट फ्लोर होने का मतलब क्या होता है, कैलेक्स, कोरोला, एंड्रोसियम और गाइनोसियम चारों फ्लोर के अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो इस प्रकार की कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, कंप्लीट बोलते हैं, ठीक है ना। तो फ्लोर इसका कैसा हो जाता है, कंप्लीट होता है। ट्राईमीरस होता है। ट्राईमीरस होने का मतलब क्या होता है कि इस प्रकार से तीन तीन, जैसे टेपल होता है ना, तो टेपल की तीन तीन रो होती है। इस प्रकार की कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, ट्राईमीरस बोलते हैं। हिंदी में इसको बोलते हैं त्रितई, हिंदी में इसको क्या बोलेंगे? त्रितई बोलते हैं। तो तीन तीन की रो बनी हुई रहती है टेपल की, तो फ्लोर को हम क्या बोलेंगे? ट्राईमेरस। जैसे इस साइड में दिखाया हुआ है कि तीन इस साइड में लगे हुए हैं, तीन इस साइड में लगे हुए हैं, तो इस प्रकार की कंडीशन क्या कहलाती है? ट्राईमेरस कहलाती है। फ्लावर एक्टिनोमॉर्फिक होता है। एक्टिनोमॉर्फिक होने का मतलब क्या होता है कि फ्लावर को जब हम बीच में से काटेंगे तो दो समान भागों में फ्लावर डिवाइड हो जाता है, इसे हम क्या बोलेंगे? एक्टिनोमॉर्फिक बोलते हैं। हाइपोगाइनस होता है। हाइपोगाइनस होने का मतलब थैलेमस के ऊपर ओवेरी पाई जाती है, इस प्रकार की कंडीशन आपकी क्या कहलाती है? हाइपोगाइनस कहलाती है। थैलेमस के ऊपर ओवेरी प्रेजेंट होती है तो ओवेरी कैसी हो जाएगी? सुपीरियर, ठीक है। ट्राईसीरेट होता है। ट्राईसीरेट होने का मतलब मैंने अभी बताया कि तीन तीन की इस तरह से रो बनी हुई रहती है, ठीक है, तो इसे हम क्या बोलते हैं? ट्राईसीरेट होता है। एपीफाइलस होता है। एपीफाइलस होने का मतलब क्या होता है कि स्टेमन्स जो रहते हैं वो पेटल के साथ में अटैच रहते हैं, ठीक है ना। एपीफाइलस हम किसको बोलते हैं? जैसे एंड्रोसियम जो रहते हैं, एंड्रोसियम आपके टेपल के साथ में जुड़े हुए रहते हैं, ठीक है ना। एंड्रोसियम जो होते हैं वो टेपल के साथ में जुड़े हुए पाए जाते हैं, अटैच रहते हैं। तो इस प्रकार की कंडीशन क्या कहलाती है? एपीफाइलस कहलाती है। तो ये आपका फ्लोर हो गया। <clears throat> फ्लोर के बाद में आता है पेरियंथ। तो पेरियंथ के बारे में मैंने आपको बताया ही है। टेपल इसमें कितने होते हैं? छः इसके अंदर टेपल होते हैं और दो, ठीक है ना, तीन तीन के दो चक्कर बने हुए रहते हैं, दो रो बनी हुई रहती है। गेमोफाइलस होता है। गेमोफाइलस होने का मतलब आपस में जुड़े हुए रहते हैं, टेपल जो रहते हैं वो आपस में जुड़े हुए रहते हैं। जैसे यहाँ पे इसमें दिखाया हुआ है कि प्रत्येक जो टेपल है वो आपस में अटैच है, एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। तो इस प्रकार की कंडीशन क्या कहलाती है? गेमोफाइलस कहलाती है। इसके बाद में आते हैं एंड्रोसियम। तो एंड्रोसियम में स्टेमन्स जो होते हैं वो छः होते हैं, ठीक है ना। स्टेमन्स कितने होते हैं? छः स्टेमन्स प्रेजेंट होते हैं। पोलीएंड्रस होते हैं। पोलीएंड्रस होने का मतलब अलग अलग रहते हैं, फ्री रहते हैं, एक दूसरे से मुक्त होते हैं, ठीक है। पोलीएंड्रस को हम क्या बोलेंगे? अलग अलग होते हैं। एपीफाइलस, एपीफाइलस मैंने अभी बताया कि टेपल के साथ में ये अटैच रहते हैं, जुड़े हुए पाए जाते हैं। डाइथिकस होता है। डाइथिकस होने का मतलब जैसे यहाँ पे बनाया हुआ है तो दो लोब या दो पालियाँ पाई जाती है, ठीक है। इस तरह से एक पाली ये हो गई, एक लोब ये हो गई, तो दो लोब पाई जाती है। इस प्रकार की कंडीशन क्या कहलाती है? डाइथिकस कहलाती है। डोर्सी फिक्स्ड होता है, तो जैसे मान लो दोनों पालियों के बिल्कुल सेंटर से क्या जुड़ा हुआ रहेगा? स्टेम, इसका फिलामेंट जुड़ा हुआ रहता है, ठीक है। जैसे इस तरह से यहाँ पे स्टेमन आपका जुड़ा हुआ रहता है, तो इसे हम क्या बोलेंगे? डोर्सी फिक्स्ड बोलते हैं। वर्सेटाइल होता है। वर्सेटाइल होने का मतलब ये जो स्टेमन होता, ये जो ऊपर का पार्ट होता है ये वाला, ये दोलन करेगा, ठीक है ना। दो इस तरह से लोब बनी हुई रहती है, तो ये इधर भी इधर घूम जाता है, कभी इधर घूम जाता है, ठीक है ना। ये दोलन करता है, कभी इधर थोड़ा इधर झुक जाता है, कभी थोड़ा इधर झुक जाता है, ठीक है। इस प्रकार की कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, वर्सेटाइल बोलते हैं। तो इसमें मूवमेंट होती है, कभी इस तरफ में मूवमेंट होती है, कभी इस तरफ मूवमेंट होती है। तो इस प्रकार की कंडीशन क्या कहलाती है, वर्सेटाइल कहलाती है। इंट्रोज होते हैं, इंट्रोज होने का मतलब जो स्टेमन्स होते हैं वो फ्लोर के अंदर अंदर वाले भाग में रहते हैं, तो बाहर से देखने पे दिखाई नहीं देते हैं, फ्लोर के अंदर की ओर पाए जाते हैं, तो बाहर से अगर हम देखेंगे तो ये हमें दिखाई नहीं देते हैं। इस प्रकार की कंडीशन क्या कहलाती है, इंट्रोज कहलाती है, ठीक है। इसके बाद में आता है गाइनोसियम। तो गाइनोसियम ट्राई कार्पिलरी होता है, मतलब तीन कार्पल प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। सिन कार्पस होता है, तीनों जो कार्पल होते हैं वो आपस में जुड़े हुए रहते हैं। ओवेरी कैसी होती है, सुपीरियर, ठीक है ना, सुपीरियर ओवेरी पाई जाती है, क्योंकि ओवेरी जो होती है वो थैलेमस के ऊपर प्रेजेंट होती है। जैसे ये थैलेमस और थैलेमस के ऊपर ओवेरी पाई जाती है, तो इस प्रकार की कंडीशन क्या कहलाती है, सुपीरियर ओवेरी। ट्राईलोक्यूलर होती है, इस प्रकार से तीन लोक्यूल इसमें प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, तीन लोक्यूल पाए जाते हैं तो ट्राईलोक्यूलर हो जाती है। एक्साइल प्लेसेंटन, एक्साइल प्लेसेंटेशन, जो प्लेसेंटा होता है वो बिल्कुल एक्साइल वाले पार्ट के अक्ष से जुड़ा हुआ रहता है, ठीक है, बिल्कुल सेंटर में होता है। तो इस प्रकार की कंडीशन आपकी क्या कहलाती है, एक्साइल प्लेसेंटेशन कहलाती है। और प्रत्येक लोक्यूल के अंदर दो दो ओव्यूल पाए जाते हैं, जिस तरह इस तरह से एक लोक्यूल बना हुआ है, प्रत्येक लोक्यूल के अंदर क्या मिलेंगे आपको, दो दो ओव्यूल लगे हुए पाए जाते हैं। जैसे इसमें दो ओव्यूल लगे हुए हैं, इसमें भी दो ओव्यूल हैं, तो प्रत्येक लोक्यूल के अंदर दो दो ओव्यूल लगे हुए पाए जाते हैं। बाई लोब्ड स्टिग्मा होता है, तो स्टिग्मा जो रहता है, जैसे यहाँ पे स्टिग्मा का डायग्राम बना हुआ है, तो स्टिग्मा भी कैसा होता है, दो लोब पाई जाती हैं। इस तरह से स्टिग्मा में भी आपको क्या मिलेगा, दो लोब देखने को मिलेगी, एक ये और एक ये, तो दो पालियों से बनी हुई स्टिग्मा इसके अंदर पाई जाती है, दो लोब से बना हुआ स्टिग्मा रहता है। ये फ्लोर का डायग्राम है, ठीक है ना, जैसे स्टाइल स्टिग्मा और थैलेमस का डायग्राम है, स्टाइल स्टिग्मा ओवेरी, तो स्टिग्मा इसमें कैसे होता है, बाई लोब्ड होता है, ठीक है, बाई लोब स्टिग्मा, और स्टाइल जो होता है इसका थोड़ा छोटा होता है, ठीक है, स्टाइल छोटा, ये ओवेरी, और इसके बिल्कुल सेंटर में क्या है, ओव्यूल लगे हुए हैं। और ये थैलेमस, थैलेमस के ऊपर जब ओवेरी प्रेजेंट होती है तो उसे हम क्या बोलते हैं, सुपीरियर ओवेरी बोलते हैं। तो ये आपका वर्टिकल सेक्शन है फ्लोर का, और ये ओवेरी की स्ट्रक्चर होती है, इस प्रकार से ओवेरी प्रेजेंट इसके अंदर होती है। अब हम देखते हैं इसका floral formula और floral diagram, ठीक है। तो एलियम सिपा या ओनियन का floral formula इस तरह से आपको दिखाई देगा, और ये इसका floral diagram है। तो मैंने बताया कि इसमें पेरियंथ पाए जाते हैं और तीन तीन की रो बनी हुई रहती है, तो इसमें ये पेरियंथ की कंडीशन बनाई हुई है, ठीक है। ये तीन तीन रो में क्या है, पेरियंथ, ठीक है। और फ्लोर कैसा होता है, ब्रैक्टिएट होता है, तो ये इसकी ब्रैक्ट बनाई हुई है।
बीच में क्या है? गाइनोसियम। गाइनोसियम कैसा होता है? ट्राई कार्पिलरी, तो ये तीन कार्पल इसके अंदर बनाए हुए हैं। और एंड्रोसियम इसके अंदर कैसा होता है? एपीफाइलस होता है। एपीफाइलस होने का मैंने बताया था आपको कि पेरियंथ के साथ में अटैच रहता है और बाइसीरिएट होता है, रो में प्रेजेंट होता है। ये भी कैसा होता है? एंड्रोसियम भी कैसा होता है? ट्राइसीरिएट होता है, तीन तीन के इस तरह से चक्कर बने हुए रहते हैं, ठीक है। तो ये एंड जो आपका एंड्रोसियम होता है वो एपीफाइलस होता है। एपीफाइलस होने का मतलब पेरियंथ से अटैच रहता है। तो देखो प्रत्येक जो एंड्रोसियम है वो पेरियंथ से जुड़ा हुआ है, अटैच है। इस प्रकार की कंडीशन आपके क्या कहलाती है? एपीफाइलस कहलाती है। तो ये इसका floral diagram हो गया। अगर इसका हम floral formula लिखेंगे तो क्या लिखेंगे? प्लस का साइन लगाते हैं हम एक्टिनोमॉर्फिक के लिए। फ्लोर का अगर हम बीच में से काटेंगे तो दो समान भागों में ये फ्लोर डिवाइड हो जाता है, उसे हम क्या बोलते हैं? एक्टिनोमॉर्फिक, और उसके लिए ये वाला साइन लगाते हैं, ठीक है। ये है आपका फ्लोर कंप्लीट और बाइसेक्सुअल। कंप्लीट होने का मतलब एंड्रोसियम, गाइनोसियम, कैलेक्स और कोरोला चारों इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, तो फ्लोर आपका कंप्लीट हो जाता है। बाइसेक्सुअल होता है, ठीक है। ये आपका क्या है? पेरियंथ। तो पेरियंथ कैसा होता है? ट्राइसीरिएट होता है, तीन तीन की रो बनी हुई रहती है, सॉरी बाइसीरिएट होता है, तीन तीन की रो बनी हुई रहती है, ठीक है ना। तो ये तीन तीन का ये आपका पेरियंथ हो गया। एंड्रोसियम भी कैसा होता है आपका? बाइसीरिएट होता है, तीन तीन रो की, ठीक है ना, तीन तीन की रो बनी हुई रहती है, कतार होती है। तो ये आपका क्या हो गया? बाइसीरिएट हो गया। और ये इसके ऊपर ये लाइन इसलिए लगाई हुई है क्योंकि ये पेरियंथ के साथ में अटैच है, ठीक है ना। जब पेरियंथ के साथ में एंड्रोसियम अटैच होता है तो इस प्रकार से लाइन लगा देते हैं। इसके बाद में आता है आपका गाइनोसियम। तो गाइनोसियम ट्राइकार्पिलरी होता है, इसलिए तीन तीनों कार्पल एक दूसरे से जुड़े हुए रहते हैं ना, सिन कार्पस होता है, तो इसलिए इसको ब्रैकेट में लिखते हैं तीन को। और ये नीचे इस प्रकार से लाइन लगाई हुई है, जी के नीचे लाइन लगाई हुई है। लाइन का मतलब क्या होता है? ओवेरी कैसी है? सुपीरियर। अगर ओवेरी इन्फीरियर होती तो ऊपर की तरफ लाइन लगा देती। यहाँ पे ओवेरी कैसी है? सुपीरियर है, तो नीचे की तरफ में इस तरह से अंडरलाइन किया हुआ है। ये इसका floral formula हो गया, floral diagram हो गया। तो यहाँ पे आपका liliaceae family जो है वो कंप्लीट हो जाती है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.